मैं गुंदा, कातिम, जेल से भागा हुआ मुच्रिम। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है, बॉलिग्राफ स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ हमिश कातिया गयी। दोस्तों, मैं वापस आगई हूँ एक और नई कहानी के साथ में, तो मेक्शर आप इस वीडियो को इंतग जरूर देखे। राहुल थसराना, जिसकी उमरत 30 साल है, उसने अपने ही केस की पुलिस आफिसर को जाल में फसा कर शादी कर ली। ये बात है तब की जब राहुल को मुर्डर के लिए पकड़ा गया था, मनमोहन गोयल जो की एक जाना माना ट्रेडर था, उसे जान से मारने के बाद राहुल को गिरफतार कर लिया गया था। 2014 में राहुल को पुलिस उठा के ले गई थी, राहुल ने सबसे पहले चोरी शुरू की थी जिसके बाद उसका हाथ फैलता गया। उससे सूरजपुर के कोट में हाजरी देनी पड़ी थी, मनमोहन के मुर्डर के बाद जहां पर उसकी मुलाकात पायल से हुई। पायल वहीं की एक पुलिस उफिसर थी जो कि कुछ सालों से यहां काम कर रही थी। अब पायल और राहुल की मुलाकात उस दिन कोट में पहली बार हुई थी। राहुल अपने केस की सुनवाई के लिए वहाँ था और पायल अपनी ड्यूटी पर थी। केस के ट्रेल के बाद पायल को ड्यूटी दी गई थी कि वह राहुल को सजा के तौर पर जेल मिले जाएगी। अब पायल खी तो ड्यूटी पर लेकिन कब राहुल ने उसे अपने चाम से फसाना शुरू कर दिया इसका पता पायल को चला ही नहीं। जेल में पायल और राहुल की बाते होती थी और राहुल अपने बिंदास और मनमौजी बातों से पायल को पसंद आने लगा था। यसे तो पायल को स्ट्रिक्ट इंस्ट्रॉक्शन्स थे कि वह किसी भी कैसे भी इंसान के साथ में कोई नीची बात नहीं करेगी मगर राहु के अंदाज ने उने गुम्राह कर दिया था. इसकी वज़ा से राहुल भी जेल से कभी-कभी बेल पर बाहर आता था और कसूरवार होने के बावजूद भी अपनी जिंदगी के मजे ले रहा था. एक गांगस्टर होने की वज़ा से राहुल को गुम्राहा करना तो अच्छी के साथ था मगर फिर भी वो पायल का ख्याल रखता था राहुल को भी पायल से प्यार हो गया था मगर वो अपना काम छोड़ने के लिए बिल्कुरी भी तैयार नहीं थी पायल को जब जिम्मधारी दी गई राहुल की तब वो आज ऑफिसर इस केस में इंवाल्व थी मगर पा इंकाउंटर में देखा जाता है पायल और राहुल की कहानी फेमस हो गई थी और पूरे गाउं में इसे लिए पायल की ऊपर आक्शन्स भी लिए गए थे मगर पायल ने राहुल को कभी ना चोड़ने की कसम खाई है बस दोस्तों ऐसी ही कुछ कहानी आपको खलनाय की याद के साथ में हमारी आजी राइटर में प्रतिका